हेलो गाईस जो महिला है इस दिवाली की सिजन में या इस तेवारी सिजन में सिलाई मसीन खरीदना चाहते हैं या सिलाई मसीन खरीदने की सोच रहे हैं उन लोग के लिए मैं आज तीन बेस्ट सिलाई मसीन सजेक्स करने वाला हूँ जिसमें से आप कोई भी एक सिलाई मसीन ख किया जा सकता है लगभग समझे बीस तरीके से लेकर और पचास तरीके की सिलाई किया जा सकता है जो नॉर्मल मसीन हमारी होती है उसमें दो से तीन तरीके की सिलाई होती है लेकिन इसमें बहुत सारे तरीके की सिलाई किया जा सकता है जैसे की काज गवट करना बटन लगाना बनाना इस सारे तरीके पीको करना इस सारे तरीके की सिलाई आप इसी मशीन से एक ही मशीन से कर सकते हैं और ये मशीन खास कर महिलाएं के लिए बनाया गया है एक बात ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा कॉंटिटी में कपरा आपको अगर सीना है जैसे 10-20 बलाउज रोज की या commercial यूज के लिए चाहिए तो उसके लिए यह मशीन नहीं है या मशीन घरेली यूज के लिए है जैसे आपको 2-4-5 बलाउज सिलना है या शूट सिलना है तो उसमें आपको ये मशीन काफी काम आएगा काफी useful मशीन है और सबसे खास बात इस मशीन यह है कि जल्दी सुई से निकल जाता है तो प्रोब्लम दूर हो जाएगा अगर धागे लच्छी दे रहे हैं तो वह सारी प्रोब्लम जल्दी नहीं आएंगी जितने भी समस्या है सिलाई बिगड़ जाती है या कपरा में रिंका लाता है इस सारे चीज से आप मुक्त हो जाएंगे अगर इस म मसीन लेडिस के लिए है ध्यान रखिएगा तो चलिए स्क्रीन पर आपको मैं तीनों मसीन दिखाता हूं और इसकी लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूँगा वहां से क्लिक करके आप तीनों मसीन को परचेच कर सकते हैं खरी सकते हैं घर सबसे पहले हम सस्ती वाली मसीन पर चलते हैं कि इसमें क्या-क्या फंक्सन है और किस तरीके से आप यूच कर सकते हैं क्या-क्या सुधा आपको मिलने वाला है यह मसीन उसा जेनों ड्रीम स्टीच आटोमेटिक जिग जिग जैक इलक्टोनिक सिलाई मसीन है कैथ में 14 इस्ट दिया गया है 12,651 लोगों ने इसको रेट किया है यानि इससे कई गुना ज्यादा लोगों ने इस मसीन को खरीदा है क्योंकि यह लोग बजट का मसीन है याद रखिएगा इसकी प्राइज जो है 9,575 रुपे है और जिएश्टी लगाकर 11,299 रुपे है जो इसकी प्राइ प्राइज फिर से कम हो जाएगी याद रखिएगा इसके साथ बैंक ओफर भी है चार अत्रिक जो आप यहां से सुब्धा उठा सकते हैं और 5.7 वोल्ट पे चलता है यह 4.38 cm की मसीन है यानि लंबाई चौराई 4.3 cm ऐसा कुछ लिखा हुआ है और इस मसीन में दो साल की नि हाँ पर सिर्फ ध्यान दिजीए कि मैं क्या क्या चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं आठ तरीके की मूप्त सहायक है क्यम दीया गया जो अलग लग तरीके इसमें बताऊंगा 14 तरीके की stitch सिलाई function दिया गया है वो मैंने बता दिया है पहले ही अब कौनसी कौनसी function है वो मैं आपको दिखा देता हूँ देखेए यहां पर इस तरीके की आपका machine देखेगा और सिलाई जो है इस तरीके से होती है इसमें एह जो दिख रहा है आपको इस तरीके से और यहां पर आपको सिलाई की design चेंज करने के लिए दिया गया है मैं उपर बताऊंगा आपको यहाँ पर आप को reverse करने के लिए दिया गया है प्लीट मारने की सुभधा और सारे तरीके दिया गया है bottom में design बनाने की सुभधा यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर देखिए यहाँ पर तरीके की वित Сिलाई function दिया गया है आज तरीके की इसमें टूल कौनसी कौनसी दिया गया है वो पर देख लीजिए आप सबसे फर्स्ट नंबर में है जो सीडिंग बॉटम बूट है यानि सब तरीके की बूट दिया गया है बूट की मतलब क्या होता है कि आप अलग अलग तरीके की इसमें डिजाइन सिलाई करन और सांत में सूरे गहर भी दिया गया है बहुत सारे तूल दिया गया है में दो साल के वारंटी यहां पर बताया गया है और कि यहां पर आप जाकर छेक कर सकती कौन सी स्टी में होम सर्विस दिया गया है और बताया गया यहां पर तो अब हम चलते हैं उपर आपको पूरा इसकी फोटो दिखाने की कोशिस करूंगा, देखिए, आपको इस तरीके से मसीन दिखेगा, और कुछ इस तरीके से यहाँ पर, अब देखिए, पूरी दिखाई दे रहा है, जहाँ जहाँ पर मैं कर्थर लेकर जा रहा हूं, यह जो चकली दिख रहा है, यही आपका सिलाई का डिजाइन करेगा, जैसे जिस पर लेके जाएंगे, वहां से आपका सिलाई के डिजाइन चेंज होगा, दूसरे नंबर पर आपको कुछ-कुछ सिलाई में आपको दाब बदनने की जुरत परेगी, प्रेसर रबूट जो होती है, लाइटिंग की सिस्टम यहाँ पर दिया गया है, दे यहाँ पर धागे को फसा सकते हैं, ताकि आपका धागा जो है सुई से बाहर न निकले, और फिर से आपको दूबारा से डालना न परे, यहाँ पर रिवेर्स की सिस्टम दिया गया है, और यहाँ पर बताया गया है कि कैसे आप यहाँ पर बोटम में फसा कर और डिजाइन बना सकते हैं सिलाई लगाने के बाद, यहां पर टूल जो जो दिया गया है, वो चसीज बताया गया है, यहां पर चीप मुरने के लिए एक दाब दिया गया है, फोल्डर, यहां पर सिलाई खोलने के लिए दिया गया है, वो अरगन की सुई दिया गया है, जो काफी महंगी हो सकते हैं तो यह हमारा सबसे सच्टी वाली और पहली मसीन होई चलते हैं मीड रेंज की दूसरी मसीन पर दूसरा मसीन हमारा उसा जेनोम बंडर स्टिच अटमेटिक जिगजग मसीन है कैथ में 21 फंक्सन दिया गया है जो पहले वाले में 14 फंक्सन था और इसमें 21 तरीके की आपको फ्रीद दिया जा रहा है इसकी प्राइज जो है 12,094 रुपे है लेकिन इसको जीएश्टी लगा कर 13,495 रुपे किया गया है जो कुछ दिल पहले इसका भी प्राइज कम था इसकी रंग जो है सफेद है इसकी वोजन साथ किलो 300 ग्राम है और आप इसे 34 वाड पे च आगे फंसा सकते हैं यहां पर इस तरीके से दिखाया गया है कि दोनों साइट प्लीट है जो आगे हम फूल फोटो करके दिखाएंगे और थोड़ा कुछ रिभू भी देख लेते हैं यह मोटे कप्रे पर भी चलाया जा सकता है ऐसा इसमें फोटो में बताया गया है इसमें भी आप मोरी पे यानि बॉटम पे डिजाइन बना सकते हैं इसमें देख लिजिए कितने तरीके की है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस एगारा बारह तेरह चोदा पंदरह सोला सतरह ठारह उनिस बीस एकिस तरीके की इसमें स्टीच फंक्शन दिया गया है इस आपको समझ में आ जाएगा दस तरीके की उपकरन टूल जो दिया गया है इसमें वही सब बेसिक चीच इंकलूड होता है अलग-अलग सिलाई के लिए अलग-अलग दाब जो हता है प्रेसर बुट ओ दिया गया है साथ में आपको मेजर टेप औगेरा कैंची उची भी दिय जाए गया होता है ठीक है इसमें इस तरीके की आप डिजैन बना सकते हैं और इसमें भी दो साल के वारेंटी जो यहां पर दरताया गया है होम सर्विस भी इसमें दिया गया है लेकिन होम सर्विस कुछ चुनिंदे सहर में ही होते हैं इतना याद रखिएगा अब आगे हम चलते हैं थोड़ा जो ग्रहांक लोग खरीदे हैं उनकी रिव्यू देख लेते हैं कैसे कैसे इमेज जरूर डाले होंगे उन्होंने देखिए इसकी रेटिंग जो है 2657 लोगों ने रेटिंग किया है जिससे अनमान लगाया जा सकता है कि उससे कई गुना ज़्यादा तो देखिए इस तरीके से यह दिखने वाला है देखिए यहां पर कुछ बताया गया है कि इस मसीन से इस तरीके से आप डिजाइन कर सकते हैं दिखरा आपको बलाउज के किसी फर्सन ने डिजाइन बनागा और फोटो खीचा है तो काफी अच्छा है जो इमपोटरी भी आ इसमें टूल तरीके से दिया गया है इसमें जो चार बटन और यह सब अगरान है जो काफी अच्छा है और इस तरीके से जहादा कुछ श्चिन पांचसो रुप्य जो प्री दिया गया है इसकी प्राइज जो है 16,947 रुपए 46 फेसे हैं और जीश्टी लागा कर 19,998 रुपए है ठीक है जो पांच साद दिन पहले इसकी प्राइज 17,000 रुपए के आसपास ही था अब दिवाली जैसे ही आएगा नजदीक उसमें फिर से इसका ओफर आएगा और प्राइज कम हो सकता है इसमें बिना कीट कर अगर लेंगे अब भी तो अब भी भी बिना कीट का 17,999 रुपए के है और कीट के साथ 19,999 रुपए की है इसकी ओजन जो है 10 किलो 100 ग्राम है ठीक है तो काफी ओजन है इसमें 27 वर्ट पे चल सकता है यानि बहुत थोड़ा कम पा गया है और इसके साथ क्या-क्या दिया गया है वह बदाता हूं इनमें 18 N thread a spoon दिया गया है और 12 N वटन दिया गया एक N केची दिया गया है पांच N सूई दिया गया है और 1 N मापने वाली टेप सामिल है इसमें ठीक है नंबर एक आईसा आ करकते लिखा हुआ है एन मतलब न तरीके की 57 इस्टिच फंक्शन दिया गया है इसमें क्या-क्या है वो देख लीजिए आप चलिए हम आगे चलके बड़ा करके देखेंगे इसको यहां पर आप सिर्फ देख लीजिए सेंपल के तौर पर यह आपका धागा होगा दिया गया है और इस तरीके से दिखेगा और यहां पर यहां पर यह जो है questa यहां पर नम्बा दिया गया है इसलिए ताकि आप शिलाई अच्छे से कड़ सके अलग अलग डिजैन फीजिए बना सके इस तरीके से मोटे कपरे पर कैसे चलाना है वो भी बताया गया है और यहां पे यह सारे चीज इसके अंदर मिलेगा वो चीज आपको बताया गया है तो यह दाब है यह भी दाब है यह कुछ दाब है और यह भी कुछ है उतना एडिया है बटन उटन के लिए साइद ए है इसमें इस्ट्री चोपनर भी है और सुई धागा पंसाने वाले है करी सकते हैं उसके और भी तरीके कि आप अलग अलग तरीके से अपने से डिजाइन तयार कर सकते हैं आपकी जो मर्जी हो उस तरीके से वह इंबोटरी भी कर सकते हैं वाट्स का भी दिजाइन बना सकते हैं उसके साथ में यहां पर जो हमारा करसर हों पर देखिए यहां पर क्या बताया गया है कि आप जैसे किसी पोकेट पे डिजाइन देखते हैं लोगो बनाया होगा किसी कमपनी का इस्कूल का ऑई अनुए फ़र्म का नाम लिखना है या किसी चीज नाम लिखना है तो वह चीज आप इस मसीन से कर सकते हैं ठीके फांट्सन भी इसमें दीया गया है याद रखियेगा लिविव्य पिर लग और सकते हैं इसके लिए इसमें 57 तरीके की इस्टिच फांट्सन दिया गया और पर सब्सक्राइब बटन भी लगा सकते हैं काज भी कर सकते हैं यह चीज तो मैंने बता दिया बाकी चीज है इसहां पर जो आप ध्यान से साइट पर जाईएगा तो आपको दिखाई देगा आसानी से आप इसको देखकर खरीच सकते हैं और पर सकते हैं आपके सुब्धा अनिस्वार इसमें भी आपको होम सर्विस मिल जाता है लेकिन वही है कि आपको चुनिंदा सहरों में ही रहता है दो साल की वारेंटी है अब इसमें चलते हैं रेटिंग वगएर देख लेते हैं और जो कस्टमर लोग खरीदे उनकी पोटो भी देखते हैं यहां पर 936 लोगों रेट किया है तो काफी कम रेट किया है क्य जुकि यह महेंगी मुसीन है तो भूब सारे लोगों नहीं खरीदा होगा ज्यादा तर लोगों की उमीद होती ही yo टिक है लास्ट में मैं यह भी बताऊंगा कि आपको कौन सी मसीन लेनी चाहिए आपकी बजट के अनुसार और कौन सा वेस्ट मसीन है चलिए अब इसमें और कुछ देख लेते हैं जो कस्टमर लोग खरीदें उनके हिताब से इतनी साइज की मसीन है जो रियल साइज आपको द लगा रहता है इसमें यहां पर एक्सलेटर दिया गया है जो पैर से कंट्रोल होती है अब वो दोनों में तो मुझे पता नहीं पढ़ने की बात पज़र लेगा अगर पूरा पढ़ेंगे तो लेकिन इसमें बताया है कि किसी क्रिश्टमर ने जो खरीदा है कि पैर से कंट् दिया गया है इसमें यहां पर यह बताया गया है कि आप इसी तरीके से आपको इसे कंट्रोल करना है स्टीच फंसन को और यहां पर रिवर्स वाली जो सिस्टम है ओ दिया गया है और यहां पर देखिए जो बॉक्स दिया गया है वो इसी के अंदर दिया गया है जो रखकर धक्तल लगा देंगे सारे टूल को कि के देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है उपर से सिस्टम ऐसा दिखेगा आपका मसीन का और यहां पर मोटर है यहां पर फलक लगाने का सिस्टम दिया गया है और इस तरीके की दिखने वाला है अब बात कर लेते हैं कि आपको तिनों में से कौन सी मशीन लेना चाहिए मेरे हिसाब से तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहली मशीन जो है आप इसे भी खरीच सकते हैं अगर आपका बजट कम है थोड़ा बजट है तो लेकिन यह उतना पावरफुल नहीं है जितना वो दोनों पावरफुल है सब लास्ट वाले तो सबसे ज़्यादा powerful है लेकिन कम budget है तो आप इसको भी ले सकते हैं लेकिन मेरा suggest रहेगा कि इसको मत लीजिए तो आप मेरे हिसाब से थोड़ा सा पैसा और extra लगा कर और यह वाला machine ले लीजिए जो 13495 रुपे की है यह machine उससे कही powerful ज़्यादा है size में भी बरा है function भ तुसरे वाली machine जो है काफी अच्छा है यह दोनों से मिलाकर medium range में काफी सस्ता भी है और काफी अच्छा भी है तीसरे नंबर में अगर आपके पास budget अच्छा है और अलग-अलग तरीके की अच्छी सिलाई करना चाहते हैं तो आप तीसरे नंबर की machine जो है इसको आप ले स इसके लिए आपको यह तीनों machine नहीं लेना चाहिए उस case में आपको बड़ी वाली machine जो होती है जुक्की का या जैक का या इस तरीके की जो भी machine होती है वह machine आपको लेना चाहिए थोड़ा सा महंगा होता है लेकिन वह machine लेंगे तो ज्यादा वेटर है अगर आप वह machine भी नहीं लेना चाहते हैं इंडियन machine लेना चाहते है काली मुंडी तो उसमें भी फूल सटर की अच्छी क्वालिटी की machine आती है वह वाला machine लिजिए जो बारा से पंदरा हजार रिपे की machine आएगी वह पैदान वाली वह ले सकते हैं लेकिन यह सारी machine जो बताया है तीनों यह भ संद भी आया होगा फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद